हेलो दोस्तों तो कैसे आप? आज हम लोग पढ़ेंगे एक्सरसाइज 5.2 के रिमेनिंग क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 17 से स्टार्ट करने हैं। पिछली वीडियो में, यानी कि पार्ट वन और पार्ट टू में बाकी क्वेश्चन कवर करवाए हैं, उन वीडियोस को जरूर देखना। तो स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.2 ARITHMETIC PROGRESSION का क्वेश्चन नंबर सतारह से, ठीक है। 17 क्वेश्चन नंबर से स्टार्ट करेंगे। चैप्टर रहेगा आपका ARITHMETIC PROGRESSION, वही थंबनेल आप देख ही चुके हैं। और ध्यान से देखिए, गौर से देखिए इस चेहरे को जो आपको ये लेसन पढ़ाएगा, ठीक है। ये हूँ मैं, ठीक है। आपकी स्क्रीन पे पहला प्रश्न कुछ इस तरह से आपकी स्क्रीन पे कुछ दिख रहा होगा। आप क्वेश्चन को देखिए एक बार। फाइंड द ट्वेंटियथ टर्म, कौन सी निकालनी है बच्चे? ट्वेंटियथ टर्म निकालिए। ट्वेंटियथ टर्म तो हर बच्चा निकाल सकता है कि A twenty is equal to A plus nineteen D. अगर आप इस स्टेज तक पहुँच गए तो मैं ये समझता हूँ कि आपको ये पता होगा कि A twenty A plus nineteen D कैसे है, A N A plus N minus one into D. But इसमें क्या बोला है? From the last term of an A P. कहाँ से बोला है? From the last term of an A P. उसने ये नहीं कहा कि आप मतलब ट्वेंटी टर्म निकालो। वर्ड इसमें क्या है? The master stroke is last term, last term से निकालना है जी। तो अगर आप सीधी बात करें, सीधी बात नो बकवास, तो उसी हिसाब से बनना three eight thirteen, last term है टू फिफ्टी थ्री अगर सीधी बात की जाए तो। उसने कहा पर लास्ट टर्म से निकालना। आपको क्या करना है, सीधी चीज, ये वाली चीज फर्स्ट लास्ट बन जाए, लास्ट लास्ट को फर्स्ट बना दो, फर्स्ट को लास्ट बना दो, आपको आंसर मिल जाएगा। तो अब एक और दूसरी बात, यहाँ पे जब आपकी सीरीज सीधी चल रही थी, सीधी चल रही थी तो आपका टर्म बढ़ता जा रहा था, मतलब डिफरेंस प्लस में जा रहा था। प्लस में कितना जा रहा था? तीन में से आठ, फाइव, प्लस में चल रहा था फाइव। अब आपको क्या करना है, लास्ट टर्म से निकालना है। तो जो फर्स्ट है, जो लास्ट है वो फर्स्ट बन गई, जो फर्स्ट है वो लास्ट बन गई। ए की वैल्यू आपकी 253 आ गई, ठीक है। और आपका जो डिफरेंस है, डिफरेंस पहले क्या था, प्लस में फाइव था, अब किसमें चलेगा, माइनस में फाइव। आपको आंसर मिल जाना है। ए ट्वेंटी निकालना है, ए प्लस नाइनटीन डी। चलो जी, ये तो खत्म कहानी। A two fifty three plus nineteen into five, ठीक है, two fifty three plus nineteen into five ninety five, plus minus minus. अब आप इसमें से इसको माइनस करेंगे, ठीक है, तो ये आ गया आपका 158। तो आपके जो पहला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 17 जो किया आज की क्लास का, उसका आंसर 158 निकला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। कंप्यूटर महोदय दिखाइए इनको, इनकी स्क्रीन पे ये क्वेश्चन, ये देखिए, गौर से देखिए इस क्वेश्चन को। या वही क्वेश्चन है जो थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, पर हम जब तक बैठे हैं तब तक क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। कह रहा था सम ऑफ फोर्थ, और ये क्या हो गया, क्या हो गया ये? ये रहा, ठीक है, ये कुछ हो गया, टेक्निकल प्रॉब्लम हो गया था इसमें। The sum of fourth and eighth term of an AP is 24। क्या बोल रहा है ये? चौथी टर्म, बड़ा टर्म लिखेंगे हम लोग, fourth term and sum of eighth term of an AP is 24। ज़्यादा ही बड़ा हो गया ना, पेन के साइज को छोटा करते हैं और आपको दिखाते हैं क्वेश्चन। कह रहा है चौथी और आठवीं टर्म का जो सम है वो 24 है। दूसरी तरफ कह रहा था sum of sixth, sum of sixth, sum किसका करना है? सिक्स्थ टर्म का और आपकी टेंथ टर्म का, टेंथ टर्म का is, is forty four, is forty four. बाकी की बात बाद में, सीधी बात, नो बकवास। Find the first three term of an AP, first three term of an AP निकालनी है, वो तो बात की बात है कि इसका क्या होगा, ठीक है। फर्स्ट थ्री टर्म आपको निकालनी है, पहले तो इसी से आपको बनाना पड़ेगा। ए फोर को क्या लिख सकते हो? ए फोर को हम ए प्लस थ्री डी लिख सकते हैं बच्चे, यस। ए एट को क्या लिख सकते हैं? ए प्लस सेवन डी, बोलो हाँ, इक्वल टू ट्वेंटी फोर। ए ए कितना होगा? ए ए टू ए बच्चे, three D seven D, three D seven D, ten D equal to twenty four, ठीक है। दूसरी तरफ देखो A plus five D equal to A ten, इसके पैर में क्या है टेन, तो उसके एक कम करके लगा दोगे D, forty four, two A plus nine fourteen D equal to forty four. Clear है सभी को? आशा करते हैं कि आपको इतना समझ आएगा। टू कॉमन निकालेंगे इसी के साथ, A plus five D equal to twenty four. Common इसलिए लेते हैं ताकि थोड़ा सा सम इजी आपको बन जाए। तो आपके पास पहला जो बन रहा है equation A plus five D is equal to twelve, ये आपकी स्क्रीन पे पहला कंप्यूटर महोदय ने बना दिया है। दूसरा एक तरफ देखें टू ए बाहर प्लस फोर्टीन डी, फोर्टीन से आपको मिलेगा seven D equal to forty four. और ये आपकी स्क्रीन पे ये देखो कट के कहाँ पे जा रहा है, हम्म, स्क्रीन पे पता नहीं ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसको थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं, ठीक है। कंप्यूटर महोदय थोड़ा सा ऊपर लेके जाएं सबको, यस यस यस, ठीक है। तो आपके पास दूसरा equation A plus seven D is equal to twenty two, दूसरा, दूसरा इक्वेशन आपके स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखता हुआ, तो ए प्लस फाइव डी है और दूसरा ये है, ठीक है जी। अब पहले और दूसरी इक्वेशन को इसके नीचे रख दिया जाएगा, A plus seven D is equal to twenty two. अब साइनों को कर दोगे चेंज, प्लस के माइनस माइनस माइनस, ये कैंसिल हो जाएगा, five D minus seven D बच्चे टू डी हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टेन, ठीक है, हाँ यही है, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, डी इक्वल टू फाइव आ गया है आपके पास, ठीक है। तो d is equal to five आपकी स्क्रीन पे डिफरेंस फाइव का दिखता हुआ। और आगे चलते हैं, पहली स्टेटमेंट पुट करेंगे इसी के साथ।
थोड़ा सा ज़्यादा ही ऊपर चला गया ये, इसको थोड़ा सा नीचे लेके आते हैं हम लोग। आजा बेटे, ये देखिए आपकी स्क्रीन पे। अब मैं पहली स्टेट, पहली इक्वेशन को लेकर आता हूँ यहाँ पे, a plus five D is equal to twelve, और इसी के साथ डी को पुट करते हैं यहाँ पे five equal to twelve, five five the twenty five, A plus twenty five is equal to twelve, ये प्लस का है, ये उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, और ए की वैल्यू इसी के साथ माइनस थर्टीन आ गई आपके पास। ए की value minus thirteen, D five, और आपको पहली तीन टर्म ए पी की निकालनी है। गौर से देखिए इस क्वेश्चन को, एक तरफ मेरी बात समझने की कोशिश करो कि अब सीरीज बनाना A one A two A three लिखने की जगह कुछ इस तरह से, इस प्रकार से सीरीज को हम यहाँ पे दिखाएंगे आपको। पहली टर्म ए मतलब first term, first term A one होती है, ये आपको पता ही है। पहली टर्म माइनस का थर्टीन है। अब इसमें कितना ऐड करना है, पाँच ऐड कर दो जी बच्चे, फाइव ऐड करोगे तो ये क्या आ जाएगा माइनस का एट, तो पहली ए वन हो गई ये, ए टू हो गई ये। तीसरी टर्म कंप्यूटर महोदय दिखाएं बच्चों को, तो प्लस फाइव ऐड करेंगे तो आपके पास फिर आएगा माइनस का थ्री, ये हो जाएगा आपका A three. That solve my your honour, पता नहीं क्या बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया ए की वैल्यू माइनस थर्टीन और ए टू की वैल्यू माइनस एट, तीसरी वैल्यू माइनस का थ्री। तो आपके स्क्रीन के सामने ये आंसर निकल चुके हैं। इसके बाद हम लोग करेंगे आगे। हम्म, यहाँ से देखो ध्यान से, हाँ ये देखो, अब थोड़ा सा सूबा की बात की गई है, ठीक है। एक कोई सूबा राव है, Subba Rao started working in 1995, कितने में? 1995। 1995 में बंदे ने काम करना शुरू किया। एनुअल सैलरी उसकी 5000 थी, एनुअल सैलरी पाँच हजार रुपये। And received an increment of 2000 each year. हर महीने उसकी जो सैलरी है वो कितनी बढ़ रही है, दो सौ रुपया प्रति माह बढ़ती हुई सैलरी, दो सौ रुपये बढ़ रही है हर महीने। कितने रुपए बचे? टू हंड्रेड रुपीज़ हर मंथ में बढ़ रही है, ठीक है। कह रहे हैं ऐसे बढ़ते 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 सात हजार उसकी सैलरी कब हो जाएगी, आपको ये बताना है, ठीक है। अब देखो मेरी बात सुनो, पहले में कितनी है ए की वैल्यू फाइव थाउजेंड, डिफरेंस दो सौ दो सौ से बढ़ता जा रहा है।
इसके बाद कब उसकी सैलरी सेवन थाउज़ेंड हो जाएगी? ए एन की वैल्यू सेवन थाउज़ेंड कब हो जाएगी? इन विच ईयर, एक पर्टिकुलर ईयर में पूछा है, ठीक है, इन विच ईयर, ईयर 1995 में उसने काम शुरू किया, क्लियर। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है? A plus N minus one into D, यही होता है। कंप्यूटर महोदया इन क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। ए एन की वैल्यू सेवन थाउजेंड, ए की वैल्यू आपकी स्क्रीन पे पाँच हज़ार प्लस एन माइनस वन, अब तो ख़त्म ही है इसका खेल। डी डिफरेंस कितने का? टू हंड्रेड का है बच्चे। सेवन थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड माइनस करोगे टू थाउजेंड बचेगा। टू हंड्रेड से ये मल्टीप्लाई हो रहा है, ये एन माइनस वन है, ठीक है जी। तो टू हंड्रेड टू थाउजेंड ये कितना आ गया? टेन आ जाएगा, ठीक है। अब एन की वैल्यू क्या आ गई? इलेवन आ गई, ठीक, समझ गए, समझ रहे हो? ओहो ये तो ऊपर चले गया। हम्म, एन की वैल्यू क्या आ गई? टेन, ये माइनस था इधर आके प्लस वन, एन की वैल्यू क्या आ गई? इलेवन। ग्यारह वर्ष के बाद आफ्टर इलेवन ईयर उसकी जो सैलरी है, सैलरी कितनी हो जाएगी? रुपीस, गांधी जी का नोट, सात हजार रुपये सैलरी लेकर वो घर जाएँगे अपना, ठीक है। आया समझ सभी को? हम्म, तो आज की क्लास का इसका एंड वाला क्वेश्चन आई थिंक आ ही रहा है आपकी स्क्रीन पे, कुछ दिखेगा, देखते हैं। ये रहा कंप्यूटर महोदय, बच्चों को दिखाया उनकी स्क्रीन पे यह प्रश्न, थोड़ा सा ऊपर चला गया है ये, ये रहा। हाँ, Ramkali saved rupees five in the first week. First week में उसने कितने पैसे बचाए हैं? रामकली सेव्ड रुपीज फाइव, कितने रुपए? पाँच रुपए बटे पाँच रुपए इन द फर्स्ट वीक। उसके बाद then increased her weekly saving by rupees, ये उसकी सेविंग बढ़ती है। If the nth week her weekly saving become to, यार वही है, सिंपल सा ही फंडामेंटल है, ठीक है। पहले में ए पाँच, डिफरेंस बढ़ रहा है, कितने से बढ़ रहा है? वन पॉइंट सेवन फाइव से बढ़ रहा है। ए एन ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव, हमें क्या निकालना है? एन निकाल दो बच्चे। ए एन का formula A plus N minus one into D, बोलो हाँ। ए एन की value twenty point seven five equal to A five plus N minus one D difference. अब डिफरेंस इसका बच्चे कितना हो जाएगा? डिफरेंस कितने का है? वन पॉइंट सेवन फाइव का, क्लियर। अब ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव में से फाइव माइनस कर दोगे तो पंद्रह पॉइंट पचहत्तर बच जाएगा, equal to N minus one one point seven five. इतना है समझ? अब तो कैलकुलेशन बेस्ड ही है बच्चे।
ठीक है? तो ये 15.75 को डिवाइड करना है 1.75 से, एन माइनस वन, यही है ना? दिखा देता हूँ, मेरे को तो पता लग गया, पर आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये देखो, यही है। अब इसको इससे डिवाइड करना। अब मेरी बात सुनो, जब पॉइंट के बाद डिजिट सेम होना तो पॉइंटों को भी काट दिया करो। पॉइंट के बाद यहाँ पर भी दो डिजिट है, पॉइंट के बाद यहाँ पर भी दो डिजिट है, तो पॉइंट को पॉइंट से उड़ा दो। ये समझाने के लिए बता रहा हूँ जिनको नहीं पता। पंद्रह पचहत्तर upon one seven five N minus one, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, एक सौ पचहत्तर है, ठीक है, एक सौ पचहत्तर है जो ये, तो पहले पाँच पे देखोगे, एक तो सबसे पहली बात फाइव है और आपको मल्टीप्लाई ऐसे नंबर के साथ करना है कि नीचे भी फाइव आ जाए, ठीक है। तो पाँच पे तो ये हो नहीं रहा, सीधा I think नौ पे जाएगा। ठीक ठीक, ये अगर आप नाइन से कटिंग करोगे शायद हो जाना चाहिए नाइन पे। दस पे तो सतारह सौ पचास हो जाएगा ना, तो उससे नीचे यही बन रहा है मेरे हिसाब से तो। One seventy five into nine करके दिखा दे, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, तिरसठ तिरसठ चार सताहठ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह पचहत्तर, यही है, यही सही है, सही है, यही है। एन की वैल्यू क्या आ गई टेन, तो ये आपका हो गया दस, ठीक है। तो ये थे आपकी क्लास के आज के क्वेश्चन, और इसी के साथ मैं 5.2 का करता हूँ समाप्त, the end. देखते रहें हमारे एपिसोड को, अगले एक्सरसाइज 5.3 करेंगे आपके लिए। जुड़े रहें हमारे साथ और एंजॉय करें इस मैथ के शो को। मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में, तब के लिए गुड नाइट, शब खैर, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।